इस वीडियो में आप Rakulpreet Singh के भाई अमनप्रीत की गिरफ्तारी के बारे में वो सारी बातें जानने जा रहे हैं जो अभी तक आपके सामने पूरी तरह से किसी ने नहीं बताई हैं। ये तो आप जानते ही हैं कि तेलंगाना एंटी नारकोटिक्स ब्यूरो और हैदराबाद पुलिस ने अमनप्रीत को ड्रग्स केस में अरेस्ट कर लिया है। अमनप्रीत के साथ चार और लोग अनिकेत रेड्डी, प्रसाद, मधुसूदन और निखिल दमन पकड़े गए हैं। ये सभी कारोबारी हैं। इनके पास से करीब 200 ग्राम कोकीन मिली है। इसकी कीमत 35 लाख रुपए की बताई जाती है। ड्रग सिंडिकेट का कनेक्शन सीधे नाइजीरिया से जुड़ा हुआ है। इस रैकेट का सरगना डिवाइन एबुका अभी फरार है, लेकिन पुलिस ने उसकी राइट हैंड ओनुहा ब्लेसिंग को अरेस्ट कर लिया है। ओनुहा पेशे से हेयर स्टाइलिस्ट है और बेंगलुरु में काम करती है। पुलिस के मुताबिक ओनुहा दिल्ली और गोवा से ड्रग्स लाती थी। वो देश भर में ड्रग्स की सप्लाई चेन संभालती है और खुद भी एक से दूसरे शहर में ड्रग्स पहुंचाती थी। ब्लेसिंग फ्लाइट से भी ट्रैवल करती थी, इसीलिए सवाल एयरपोर्ट के सिक्योरिटी चेक पर भी है। शहरों में फूड डिलीवरी बॉयज इन ड्रग्स को कस्टमर तक पहुंचाते रहे हैं। एक अखबार है दैनिक भास्कर, उसके मुताबिक अमन ड्रग्स का कस्टमर है या सप्लायर, ये अभी साफ नहीं हुआ है। यही अखबार बताता है कि साइबराबाद के Rajendra Nagar zone DCP CH Srinivas कहते हैं, अमन के ड्रग्स लेने की पुष्टि हो गई है। अमन समेत सभी आरोपियों का यूरिन सैंपल टेस्ट पॉजिटिव मिला है। इनके पास से कमर्शियल क्वांटिटी से काफी ज्यादा कोकीन मिली है। पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है कि अमनप्रीत इतनी ज्यादा ड्रग्स का क्या करने वाला था। वो ये ड्रग्स कहीं और सप्लाई करने के लिए तो नहीं खरीद रहा था। अमनप्रीत की गिरफ्तारी के बाद रकुलप्रीत से पूछताछ को लेकर डीसीपी श्रीनिवास कहते हैं कि फिलहाल एक्ट्रेस रकुलप्रीत का कोई कनेक्शन सामने नहीं आया है। हालांकि इसी अखबार को पहचान जाहिर न करते हुए एक पुलिस अधिकारी बताता है कि अमनप्रीत के संबंध अगर ड्रग पेडलर के साथ मिलते हैं और यह साबित होता है कि वो कस्टमर नहीं बल्कि सप्लायर है, तो जांच के घेरे में एक्ट्रेस रकुलप्रीत भी आ सकती हैं। अमनप्रीत अभी चौदह दिनों की ज्यूडिशियल कस्टडी में है। अमन के केस में अब तक रकुलप्रीत की तरफ से भी कोई ऑफिशियल रिएक्शन नहीं आया है। एक्ट्रेस रिया चक्रवर्ती की गिरफ्तारी के बाद रकुल से ड्रग्स केस में पूछताछ हुई थी। रिया ने एनसीबी को रकुलप्रीत का नाम दिया था। इसके बाद 25 सितंबर 2020 को मुंबई के नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने रकुल से पूछताछ की थी। पूछताछ में क्या पता चला ये अब तक सामने नहीं आया है। इससे पहले हैदराबाद में 2017 में एक ड्रग रैकेट का खुलासा हुआ था। इसमें कथित तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी ने 3 सितंबर 2021 के दिन Rakulpreet Singh से पूछताछ की थी। इस केस में तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री के कई सितारों सहित कुछ विदेशियों का नाम भी सामने आया था। रकुलप्रीत ने ईडी के सामने बयान भी दर्ज करवाया था।
साथ ही अपने बैंक अकाउंट की डिटेल्स भी साझा की थी। जांच के बाद उन्हें यानी रकुल को क्लीन चिट दे दी गई थी। ये Rakulpreet Singh 2017 में तेलंगाना की बीआरएस सरकार के नो ड्रग्स कैंपेन की ब्रांड एम्बेसडर भी रह चुकी हैं। ड्रग्स केस में उनसे हुई पूछताछ के बाद बीजेपी ने इस मामले में सरकार को घेरा भी था। कहा जा रहा है कि ड्रग्स केस में नाइजीरियाई गैंग शामिल है, जिसका मुखिया फरार है। पुलिस की टीम ने हैदर शाह कोर्ट के विशाल नगर में जनाब फोर्ट व्यू अपार्टमेंट के फ्लैट नंबर 202 में रेड डाली थी और यहीं से ड्रग पैडलिंग के आरोप में नाइजीरियन ओनुहा ब्लेसिंग और अजीज नोहिम आदेशोला के साथ अल्लम सत्य वेंकट गोवधम, सना बोइना वरुण कुमार और मोहम्मद महबूब शरीफ को अरेस्ट किया गया। आरोपियों के पास से दो पासपोर्ट, दस मोबाइल फोन और दो टू व्हीलर्स भी मिले हैं। डीसीपी श्रीनिवास बताते हैं कि यह रैकेट डिवाइन एबुका सूजी चलाता है। भारत में उसका काम ओनुहा ब्लेसिंग संभाल रही थी। उसे 2019 में भी अरेस्ट किया गया था और वो जमानत पर थी। जांच में सामने आया है कि ओनुहा हैदराबाद में फाइव स्टार होटल्स में रुका करती थी। उसने पहचान छिपाने के लिए जोना गोमस के नाम से रिपब्लिक ऑफ गुएना का पासपोर्ट भी बनवा रखा था। सामने यह भी आया कि फ्लाइट से हैदराबाद लाई गई ड्रग्स तो अब एयरपोर्ट सिक्योरिटी पर भी सवाल उठा रही है, क्योंकि अगर एयरपोर्ट से ड्रग आता है तो एयरपोर्ट की सिक्योरिटी क्या कर रही थी। जांच में पता चला है कि ओनुहा ब्लेसिंग सात बार फ्लाइट से कोकीन लेकर आई। इससे सवाल उठ रहा है कि क्या एयरपोर्ट की सिक्योरिटी में तैनात स्टाफ में से कोई उसकी मदद कर रहा था। जांच में यह भी पता चला है कि कई बार ओनुहा इंटरनेशनल फ्लाइट से उतरने के बाद सीधे डोमेस्टिक फ्लाइट पकड़कर हैदराबाद आ जाती थी। वो चेक इन बैग में ड्रग्स लेकर आती थी, जिसे जांच के बाद ही फ्लाइट में ले जाने दिया जाता है। एंटी नारकोटिक्स ब्यूरो के अफसरों ने इसे जांच में एक बड़ी चूक बताया है और डीजीसीए को इसकी जानकारी दी है। डीजीसीए जल्द ही इस मामले में एक्शन भी ले सकता है। पुलिस के मुताबिक ओनुहा ड्रग्स देने के लिए 20 बार दिल्ली और गोवा से हैदराबाद आई। तेरह मौकों पर उसने आने जाने के लिए ट्रेन या बस का सहारा लिया। पहचान और लोकेशन ट्रेस न हो, इसके लिए ओनुहा इंटरनेशनल सिम कार्ड इस्तेमाल करती थी। ड्रग्स रैकेट चलाने के लिए वो पहली बार 2018 में भारत आई थी। सप्लाई करके वो अक्सर अपने देश चली जाती थी और बताया ये भी जाता है कि ओनुहा ज़्यादातर कम्युनिकेशन करती थी एक इंटरनेशनल व्हाट्सएप नंबर के जरिए। जांच में सामने आया कि फूड डिलीवरी के बहाने हो रही इस ड्रग सप्लाई में कुछ स्टूडेंट वीज़ा पर आए लोग भी पेडलर बनकर काम कर रहे थे। एक अखबार को डीसीपी श्रीनिवास बताते हैं कि डिवाइन एबुका सूजी ओनुहा ब्लेसिंग का हैंडलर था, वो उसे कुरियर की तरह इस्तेमाल करता था। पूछताछ में ओनुहा ने बताया है कि वो अलग अलग शहरों से किसी अनजान व्यक्ति से ड्रग्स लेती थी या फिर कई बार वो लावारिस पार्सल भी उठाती थी। इसके बाद उसे दिए हुए पते पर पहुंचा देती थी। वहां से लोकल हैंडलर इसे फूड डिलीवरी बॉय बनकर मेट्रोज और पब्लिक ट्रांसपोर्ट के जरिए कस्टमर तक पहुंचाया करते थे।
इन्वेस्टिगेशन में यह भी पता चला है कि ओनुहा सीधे कस्टमर से सौदा नहीं करती थी, वो लोकल पेडलर्स को ड्रग्स की सप्लाई करती थी। उसने कई बार एजोनली फ्रैंकलिन उचेन्ना उर्फ कालेशी और अजीज नोहिम आदेशोला नाम के शख्स को ड्रग्स पहुंचाई। कालेशी या अजीज ही कालेशी या अजीज ही लोकल कस्टमर्स को ड्रग्स की सप्लाई करते थे। अजीज स्टूडेंट वीजा पर हैदराबाद में रह रहा है। अब पुलिस ने उसे अरेस्ट कर लिया है। ड्रग्स सप्लाई करने के लिए ओनुहा को महज बीस हजार रुपए मिलते थे। पुलिस जांच कर रही है कि ओनुहा के हैंडलर को ड्रग्स कहां से सप्लाई हो रही थी। कहा यह भी जा रहा है कि दिल्ली गोवा से हैदराबाद पहुंच रही थी ड्रग्स। इसके अलावा केमिस्ट शॉप से भी होती थी सप्लाई। जी हां, नाइजीरियन ड्रग पेडलर दिल्ली और गोवा से हैदराबाद ड्रग्स, ड्रग्स लाते थे, उन्हें यहां के पब्स और बार में बेचते थे। ड्रग्स केस में अमनप्रीत के साथ अरेस्ट हुआ निखिल शहर के सात पब्स के मैनेजर्स और डीजेस के कांटेक्ट में था। वो यहां ड्रग्स सप्लाई का काम करता था। अब पुलिस इन जगहों पर भी कार्रवाई कर रही है। एक अधिकारी ने यह भी बताया है कि यह नेक्सस बहुत बड़ा है। अभी ड्रग्स रैकेट का सिर्फ एक सिरा हमारे हाथ लगा है। आने वाले वक्त में इस मामले में बहुत बड़ा एक्शन भी देखने को मिल सकता है। ड्रग्स केस में अरेस्ट किए गए आरोपियों ने बताया है कि हैदराबाद की कई केमिस्ट शॉप्स भी ड्रग्स की सप्लाई में शामिल हैं। ऐसे में कुछ केमिस्ट और केमिस्ट ओनर्स के खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। इस पूरे रैकेट को पिछले छह महीने से नारकोटिक्स की टीम फॉलो कर रही थी। आ, ये पूरा जो मामला है कि ये जो ड्रग्स रैकेट चलाने वाली ओनुहा ब्लेसिंग है और इसके जो लोकल हैंडलर हैं, इनकी छः महीने से फील्डिंग लगाई गई थी और करीब 30 कस्टमर्स की लिस्ट बनाई गई थी, जिसमें से एक नाम अमनप्रीत का भी था। ओनुहा ब्लेसिंग जब भी हैदराबाद आती है, हर कस्टमर को 200 से 300 ग्राम ड्रग्स बेचती है। टीम ने कस्टमर्स की पहचान करके उनके नाम साइबराबाद पुलिस को सौंप दिए हैं और अब इस केस में कुछ और हाई प्रोफाइल लोगों की गिरफ्तारी भी हो सकती है। मुंबई के फेमस कॉर्डेलिया क्रूज केस में वकील रहे और एनडीपीएस एक्ट के एक्सपर्ट एडवोकेट अली काशिफ देशमुख एक अखबार को बताते हैं कि नशा करने वाले लोग आमतौर पर कोका के पौधे से बना नशा इस्तेमाल करते हैं। पूरी दुनिया में जो ड्रग सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है उनमें कोकीन, हेरोइन, चरस, गांजा, हशीश और एक्सटेसी शामिल है। एनडीपीएस एक्ट सेक्शन 8 में ड्रग्स की मात्रा भी तय है। इसे तीन हिस्सों में बांटा गया है, small quantity, medium medium quantity और कमर्शियल क्वांटिटी। इसी क्वांटिटी के हिसाब से धारा और सजाएं तय होती हैं। मसलन कोकीन की जो स्मॉल क्वांटिटी है वो दो ग्राम से कम है, जबकि कमर्शियल क्वांटिटी 100 ग्राम से ज़्यादा होती है। मीडियम क्वांटिटी 2 से 100 ग्राम के बीच में मानी जाती है। इस केस में आरोपी के पास से 200 ग्राम की ड्रग्स बरामद हुई है। ये कमर्शियल क्वांटिटी से डबल है। ऐसे में अगर पुलिस ने सेक्शन 41 और 42 को फॉलो किया तो अब आरोपी गिरफ्तार हुए हैं तो अगर गुनाह साबित हो जाता है तो इस पूरे मामले में उम्र कैद तक की सजा हो सकती है। देखते हैं इस पूरे मामले में और क्या सच सामने आता है। क्या Bollywood से जुड़े कुछ और नाम भी सामने आएंगे? फिलहाल इन सारी बातों का हमें भी इंतजार है। देखते हैं जैसे जैसे केस आगे बढ़ता है, बहुत कुछ ऐसा है जो हमारे सामने परत दर परत खुलने वाला है।